Hello good morning students of class eighth. Tsunami के बारे में ये चैप्टर था हमारा, चैप्टर सेकंड, वो हम पढ़ रहे थे, ठीक है। पेज नंबर 211 पर जो पैसेज है वो मैं आपको पढ़ाने जा रही हूँ। उसके पहले के पैसेजेस हम पढ़ चुके हैं, तो आप रिमेंबर करने के लिए एक बार आप बुक ओपन करके पेज पेज नंबर जो 207 है उस पर निकालिए। आप सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि चैप्टर किस बारे में है, पढ़ चुके हैं हम इसको, इसके बारे में। ये हम पढ़ रहे थे सुनामी के बारे में, ठीक है। सुनामी के बारे में आप सभी जानते हो, ये समुद्री तूफान होता है। 26 दिसंबर 2004 में आया था ये, और वो कहाँ पर आया था? थाईलैंड और पार्ट्स ऑफ इंडिया। इंडिया के कुछ पार्ट जैसे कि Andaman Nicobar island and Tamil Nadu coast. तो इसमें पूरे चैप्टर में कुछ कुछ पार्ट्स लिए हुए हैं, कहाँ कहाँ पर कितने नुकसान हुए, कुछ कुछ जो स्टोरीज़ है वो ली हुई है, ठीक है। तो कटचल की स्टोरी है, इग्निशियस जो था उसकी है यहाँ पर स्टोरी। उसके बाद में संजीव जो है पुलिसमैन, उसकी स्टोरी है, ठीक है। और एक हम स्टोरी पढ़ रहे हैं आलम जावेद की पढ़ रहे हैं, वो लड़की है, दस साल की लड़की थी वो, ठीक है। तो ये पैसेज मैं आपको अब स्टार्ट करने जा रही हूँ पेज नंबर 211 पर। सबसे पहले देखिए हम स्टार्ट करते हैं इसके डिफ़िकल्ट वर्ड्स जो है। क्लिंगिंग का मतलब होता है holding fast and closely to something. मतलब क्या होता है कि किसी चीज़ को होल्ड करके रखना, बहुत पास से, बहुत तेज़ और बहुत ही मजबूत पकड़, ठीक है। उसके बाद में होता है कॉलिंग आउट, मतलब शाउटिंग लाउडली। कॉलिंग आउट का मतलब होता है शाउटिंग लाउडली, ज़ोर से चिल्लाना, ठीक है। अपरूटेड मतलब removed, took out from the ground, ज़मीन से उखाड़ लेना पूरा जड़ समेत। वॉश्ड अवे मतलब टेकन अवे विथ वाटर, पानी के साथ ले जाना, बह जाना, मतलब बह कर चले जाना, ले जाना अपने साथ में। लॉग क्या होता है? थिक वुडन पीस और ट्री ट्रंक। एक लकड़ी का ऐसा राउंड शेप जो होता है, लक, जो कैसा होता है उसके ट्री ट्रंक से, मतलब सूंड, जो ट्री का जो तना होता है ना, जो बीच का जो हिस्सा होता है, उसको हम कहते हैं ट्री ट्रंक, ठीक है। ट्रंक का मतलब एलिफेंट का जब ट्रंक होता है तो उसका मतलब क्या होता है? सूंड होता है। तो ट्री का ट्रंक का मतलब होता है पेड़ का जो होता है तना, ठीक है, बीच का हिस्सा होता है, तो वो बहुत मजबूत होता है, उसे हम कहते हैं लॉग। फ्लोटिंग मतलब मूविंग ऑन वाटर सरफेस, पानी की सतह पर बह, बह, बहना, जो तैरता है, तैरना, ठीक है। क्लाइंब मतलब क्या होता है यहाँ पे, इसका मतलब है गॉट ऑन, पाया, उसके ऊपर वो चढ़ गई थी। आप पैसेज पढ़ोगे तब समझ में आएगा आपको। मूव टुवर्ड्स, ठीक है, ये इसका ही मतलब है। और फेंटेड मतलब होता है बिकेम अनकॉन्शियस, मतलब बेहोश हो जाना, होश नहीं रहना। इंसिडेंट का मतलब पता है आपको, एक फैक्ट ऑफ समथिंग हैपनिंग, इसका मतलब है कि कोई घटना, इंसिडेंट जो हम कहते हैं। और उसके बाद में है ट्रॉमेटाइज्ड मतलब होता है डीपली शॉक एंड डिस्ट्रेस्ड, बहुत गहराई में शॉक हो जाना, डिस्ट्रेस्ड हो जाना। तो हम स्टार्ट करेंगे। यहाँ पर हम पढ़ेंगे कि आलम की जो मदर और आंटी जो है वो क्या कर रही थी कि वह बहुत फास्ट पकड़ी हुई थी लीव्स को, ठीक है, कोकोनट ट्री के लीव्स को पकड़ी हुई थी और उसको बुला रही थे वो दोनों। तो वो जो एक तेज़ बहाव से एक वो वेव बहती हुई आई और उसने क्या करा, जड़ समेत उस पेड़ को ही अपने साथ बहा लिया और वे दोनों भी उसके साथ बह गए। Alam saw a log of wood floating. अब उसने क्या देखा, उस लड़की ने कि एक लकड़ी का गट्ठा देखा जो उस पर तैर बह रहा था मतलब पानी में, तो वो उसके ऊपर चढ़ गई, वो उसने उसको पकड़ लिया मतलब, ठीक है, क्लाइंब ऑन। और उसके बाद में वो क्या हो गई, बेहोश हो गई। When she woke up, जब वह जागी, she was in a hospital in, ये हॉस्पिटल है देखो कमरोट, कमरोट में एक हॉस्पिटल है, वहाँ पर वो पाई गई, मतलब बेहोश हो गई थी वो, तो उसे फिर उसके बाद कुछ भी याद नहीं कि क्या हुआ था। From there she was brought to Port Blair, उसके बाद उसे पोर्ट ब्लेयर ले जाया गया। The little girl does not want to talk about the incident with anyone, वो इस इंसिडेंट के बारे में किसी से भी बात नहीं करना चाहती क्योंकि वो इतनी घबराई हुई थी, इतनी ज़्यादा शॉक हो गई थी, डिस्ट्रेस हो गई थी, she still traumatise, ठीक है। तो आपको इस पैराग्राफ में समझ में आए, डिफ़िकल्ट वर्ड्स भी समझने हैं और पैसेज भी समझना है। अब आपको पता है कि पैसेज के ही क्वेश्चन आंसर आते हैं, तो हम साथ साथ में क्वेश्चन आंसर भी करना स्टार्ट कर देते हैं। आंसर जो है वो आपको नीचे दिए हुए हैं, लेकिन आपको ये नहीं देखने। अगर ये आप आंसर देख लोगे तो फिर तो चैप्टर पढ़ाने की ज़रूरत नहीं है मुझे, क्योंकि क्वेश्चन के नीचे आंसर अगर आप देख के कर लोगे तो। हमें पैसेज के आंसर कैसे करने हैं, पैसेज में ढूंढने हैं, क्वेश्चन का मीनिंग समझना है और फिर उसमें फाइंड आउट करना है पैसेज में आंसर। सबसे पहला क्वेश्चन है what happen to Alam's mother and aunt. तो आलम की मदर और उनकी आंटी को क्या हुआ था, देखो पैसेज में आंसर कहाँ मिलेगा। क्या हुआ था उनके साथ में कि a wave uprooted the tree and they too were washed away. तो एक जो जिस ट्री को उन्होंने पकड़ के रखा था वो जो तेज बहाव आया पानी का और वो उसे जड़ पेड़ को जड़ समेत बहा ले गया, तो वो भी बह गए। मतलब उनके साथ में क्या हुआ था, वो भी बह गए थे। तो इसका आंसर हम लिखेंगे दे वर वॉश्ड अवे, ठीक है, बाय ए सी वेव। ये भी हम लिख सकते हैं यहाँ पर अगर अपनी लैंग्वेज में बना के लिखे तो, और नहीं तो आप अगर इतना लिख ये भी लिखोगे डायरेक्ट पैसेज में से तो भी चलेगा, a wave uprooted the tree and they were washed away, ठीक है, ये भी आप लिख सकते हो क्योंकि पैसेज में से आंसर ढूंढने का जब मैं आपको करवा रही हूँ तो आपको ऐसे ही करना है। उसके बाद में what did Alam see floating in water, उसने क्या देखा, पानी में क्या बह रहा था, क्या देखा था उसने, a log of wood floating, क्या देखा था कि एक जो लकड़ी का गट्ठा है तो वो बह रहा था। मिल गया आपको इसमें आंसर।
Then third question, where was Alams when she woke up. अब उसे जब वो जब जागी तब वो उसे वो उसने अपने आप को कहाँ पाया, वो कहाँ पर थी? ये रहा देखो answer, when she woke up she was in hospital in commode, ठीक है। और find the word from the passage which means shock and distress. Shock और डिस्ट्रेस का यहाँ पर क्या मतलब है? ट्रॉमेटाइज्ड। तो कितना इजी है पैसेज में से आंसर ढूंढना, इसलिए आप सभी पैसेज में से ही आंसर ढूंढोगे और वही लिखोगे। तो ये जो आपको वीडियो आया है, इस पैसेज के आपको English to English word meaning याद करने हैं और साथ में आपको ये डेट लगाकर आपको, अ, डेट लगानी है, सेवनटीन, सेवनटीन दिसंबर डेट लगानी है। और ये वीडियो आता है उसके बाद जस्ट बाद आपको वर्क करना है नोटबुक में। ये पैसेज, ये चैप्टर का नेम लगाकर इस पैसेज के क्वेश्चन आंसर आपको करने हैं। ओके, वर्ड मीनिंग आप इंग्लिश टू इंग्लिश जो है वो बुक में से फ़िलहाल आप याद कर सकते हो।